सब्सक्राइब रहे हैं पामे के गुप्त रोगास बंदी हो जा फिर आई सी यू दे विच्छा किस तरीके दे नाल वड़ी गंटी चीड़े पेशेंट हों दे हैं तो उन्हों किस तरीके नाल रिकवर करना है आपने अप बहुत वड़ी गाला है अमेट सॉफ्ट जी तौड़ा शुक्रिया करदा है तो उते ही अमेट जी सब तो वड़ी गाल है के आईवी अफनू लाक के वड़ी जड़ी उचर्चा हुंदी रहें दी है सब तो वड़ा चैलेंग तो उतों शुरू हो जानदा है बिकॉस जितों तो से आई से चाम करते हो तो अड़ी पेशेंट जिस वी कंडिशन जानदा है तो उस तों ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हो परजीमपलब उपेशेंट मैंम रिसरच मेरा ऐस्पिटल है पेशेंट को बरदासपूर्ट तो कोई प्रॉबल्म ना तुरिया कोई बी प्रॉबल्म चाहे हों दिमागेए थिया काडियक है जोई को पोईजन है, किड्नी है, कोई भी किसम दे और गंदी प्रोब्लम है, अगर उत्थो तुरन लगे हैं ते साड़कुल पॉंचन लगे हैं, फॉर एंपली कंटे दर रस्ता है, वो रस्ते ते अगर अगर अपनी नजर रखांगे, उना नो भी मोडली सिख्या दियांग पेशेंट पॉंचन लगे हैं, इर्रिवर्सिबल हो जाएगा, या कोई ऐसी या मेडिसिन रस्ते लगा के आनी हैं, जितना साड़कुल कुछ रिवर्सिबल कंडिशन चे पहुंच जाएगा, ते असी हंड़ड परसेंट कोई होंदा नहीं हैं, लेकिन आसी काफी कोशिश क कर सकते हैं कि इसे उन्हों रिवर्स कार दे आंगे या जिंदा कर दे आंगे, लेकिन पेशेंट दियांगे, अगर फर ग्जेंबल रस्ते जी कंडर रस्ते गुर्दे फेल हो जान, गुर्दे फेल डावी इलाज साड़कुल हो सकता है, या हाट ही काडिक रेस्ट हो जाए, या ब्रेंड डेमेज हो जाए, ऑक्सीजन दी कमी करके, या ब्लड पिशर दी बिल्कुल जीरो हो जाए और कमी करके ब्रेंड डेमेज हो जाए, फिर साड़कुल पेशेंट आते जंदा है, देखो तुसी उस चीदा जिकर कीता कैसी कि में मरीजनों रिकवर कर दिया, देख आत्सा हो जे, किस तरीके दी आसी सिचुएशन देखिया, किस तरीके ना जड़े मरीजनों रिकवर करन दी की कोशिश मौके दी करनी चाहिए, तो कि एम्बलेंस ऑन भी बात समा लाग जानना सम्टाइब, पिछले कुछ साल तो एम्बलेंस ऑन बहुत जादा समा नही लग सब कुछ अंदर ही अवेलेबल होंदा है, तो पुचा दिन दी है, तो वन्हों किसे ने नेरे सॉस्पिटल वास थे, फिर वियस ही, सानुमी आज़े, डॉक्टर, सानुमी आज़े, स्पेशलिस्त आईदा है, कि स्कूल लाँ चीज़ां चीज़ां चाहिए, कि मौके दे को सब्सक्राइब कर दिया, कि मेरे को आईशुच पेशेंट पांचन तो बाद मैं उद्राल की कीता, बिकॉज साद को अगर ठीक हाल च पहुंच जाएगा, रिवर्सिबल च पहुंचेगा, तो यसी डेफिनेटली उन्हों सी अल्मोस हंड़ेड परसेंट ठीक कर दियांगे, लेकिन उजड़ा समाए एक्सिडेंट दे हून तो लेके साड़े तक पहुंचन तक दा, उजी असली क्रिटिकल टाइम है, उजी गोल्डन टाइम है, उजी एक्चॉल टाइम है, जिदे चसी पेशेंट नो रिवर्स कर सक देयां, उन्हों पुचाना किस तरह हैं, उथ तो अड़ा भी, आज आइसू स्पेशलिस्ट उन्हा रोल नहीं रह जानता. क्रिटिकल पेशेंट किसे भी तरह आजाएं, सिर्टो लेके पैर तक कुछ भी टॉइ, कुछ भी टॉइ, कुछ भी फेल हुए, असी उन्हों रिवर्स किस तरह करना है, उदली सानु सारियां फेसलिटिस एक छात थले सा डिकल होनियां जरूरी है, चाहे हो ब्रेन है, चाह कि में दूर कीता जा सकता है, क्योंकि जिड़े लोग एस टेक्नीक नूँ जान दे है, उस समझते है, आम शब्दां दे वेच, आम लोगों किस तरह करना है से समझा सकते हैं, जी, ससे काल जी, मेरा नौ डॉक्टर रमिट सोफवत है, मैं रमा सोफवत हॉस्पिटल ची लास अगर एक साल तो इंटरकोर्स कार रहे हैं, अन्पर्टेक्टिट इंटरकोर्स कार रहे हैं और प्रेगनेंसी ना होवे, ता उस कपल लो इन फटाइल लेवल किता जान दा भा, ए इन फटिल्टी लगबग पैंती परसंट लोग कांदेविच मेल दे कारन दे कारन पाई जा समस्यानल पीडित ने आजकल पूरे वर्ल्ड देविच और इस दे परमुक कारण हन के पेशिंट्स दे लाइफ स्टाइल देविच चेंज़ आगी आने, लेट मैरेज़ हो गई हैं, कुछ स्ट्रेस और टेंशन कपल सी लाइफ देविच बहुत जादा वाद गया हैं, मैं इस प्रॉब्लम नो ओवर दे लास्ट टू डिकेड्स मैं देख रहे हैं कि बहुत जादा पेशिंट्स इंफर्डिल्टी नाल पीडित ने, जिस दासान नो बहुत जादा मतलब इस प्रॉब्लम नो टैकल करन वास्ते, मतलब इंपोर्टेंट और न्यू ट्रीटमेंट लोग का दी प्रॉब्लम्स नो सॉल्व करना चाहिए दाक्टर सौबत ए तुस दो के डीवी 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 पेशंट सुन्दे ने उन्हों नहीं हों तुसी लेप्रोस्कॉपिक सर्जन भी हागे हो और है उच बड़ा हंदा कि असी ओपन सर्जरी कराई है या अपने लेप सॉलियां और बच्चेदानी असी दूर पी नाल कड रहे हैं मैं इन फाक्ट लुद्याना विच वान फॉर्स्ट फ्यू पीपल से गा जिना ने लेपरोस्कॉपिक सर्जरी हिस्टेरोस्कॉपिक सर्जरी इंटर्यूस किती से गी और असी ए उप्रेशन दूर पी नाल कर द ये असी पेट दे विच इंस्ट्रुमेंट्स पनने हैं लगबग 5 mm दे कट थुन देने और ये चोटे कटा करके असी बड़े बड़े उपरेशन कर सकते हैं एनी टेक्नोलोजी एडवांस हो गई है नई वैसल सीलिंग मशीन आ गई हैं कुछ इमेजिंग टेक्नोलोजी बह सब किस त्रीके दे पेशेंट तो अडेकोल होंदे ने ते चैलेंज होना दा सब तो बड़ा की होंदे हैं साडेकोल जड़े जड़े ज़्यादा पेशेंट्स होंदेने और मेल होंदेने दोजार सफरिंग वैद एरक्टाइल डिसफंक्शन जिन्नों के एरेक्शन एकशर एकशलेशन जिन्नों आम पासे अचलो की शिगर पतन भी कहन थेने उन अकसर जड़ेडी लोकानू प्राबलम में आंदी हैगी कि आज एक कोमन बिलीफ जब ऑनके रह गया है कि जड़ें सेक्स प्राब्डम स्रीट नी हो सकती हैं इस तक गोली खानिया पहनी आने ज ते उत्थे डाक साब ने उस पेशेंट दे उना सिम्टम्स नो देखना है तो दे एकॉर्डिंग ली ट्रीक्मेंट शुरू कर दिन देने मेरे उत्थे रब दीक खास रहमत रही के मैंनू अमेरिका देविच उनिवर्स्टी ऑफ मिशिगन तक पॉंचन दा मौका मिलिया मैं उत्थे जाके पढ़िया ओदे करके मैंनू जड़ा रब ने एक खास एक होर चीज बक्षी जिन्हों मैं कहन दा है के वी हैव गौट यूनीक पेशेंसेंटरिक अपरोच जदों साधी क्लेनक देविच पेशेंट आंदे है तो थाख्त ऑर थे पंच चीज जाते थे आंदे है जिन्हों कहन दे है फिजियोलजी जिनु आप शरीर कहन दे है स्प्छिश्जी चाहलजी मेंटल हेल्ट एमोशन य जदो पेशेंट से दिगानोज करदे हैं, पिर त्रीटमेंट वी इसी आप्रोच देना विकॉज षी किसी जीच थैनल सेक्स्ट फ्लाइएं, सब्स्ट्रयटम्ज थाउ arrow आबागान कोई भी नाऊ सांद भी योगा शफ्लाइएं, we focus on all these five things and sometimes people say के तो अदेकुल कोई magic remedy है sex problems ली I always say पाई मेरेकुल कोई magic remedy नहीं है गी है but सादेकुल हो रभधी किरपा देनल magic approach है magic attitude है and magic enthusiasm है to help you to recover from the sex problems importance मेले मेलेच, व को की कारन मांने है पका लाइसस्टार में चेंज है उधे कर पर के इस्टी होरी है या कुस होर तुसे रिजिन है बड़े सारे रीसे रीजन है लिस्टार और कॉमं स्थे को मुझे जिरू जा आँ था लिए पार अइट इस जा रही है कि आज जिवे रहे है ग It can be financial stress, it can be deadlines, target-oriented jobs, or night-shift jobs. If we do a night-shift job, we do a night-shift job and do a rectal dysfunction or premature ejaculation. Because what is that? What we call shift work sleep disorder. Stress is very big. Okay, Dr. Dr. Sob, when did the doctor come back to the hospital? When did the doctor come back to the hospital? I don't think it's more difficult. COVID has been said that, in which studies we will check, that COVID has a sex problem or a male performance or an erection, so it will come to know that COVID is in which we go inside, endothelial dysfunction creates. Endothelium is in which we have an artery in which we have a layer. They will call endothelium. It will help the nitric oxide release current. and the blood vessels, and the arteries, which we will call the nose, open up, then the blood circulation will be affected by the penis. If it will endothelium dysfunction, endothelium is also affected by the nitric oxide, and then the nose will not open, the penis will not circulate properly. Sob, if it is not happening, then the COVID is affected by the erection. Dr. Sob, if there are fibroids, what will the operation be done? Dr. Sob, if there is no need to remove all fibroids. There are many small fibroids in the uterus, which are outside the side of the uterus, which is not the removal of the load. There is no problem in pregnancy. If there is no problem in pregnancy, which is not the problem, which is not the problem. Infertility is a very big problem, which is our infertility center. We are giving a lot of new treatments. We are giving a lot of new treatments. which is available in our center. And these treatments are very important. Infertility is a very successful treatment, and it is a success rate. The success rate is a lot of new. For those patients, some of the first few years, have a problem with anal-pidateson, fibroids, tubes, or patients have endometriotic cysts, or some of the agnes, or some of the semen, all of the patients are being treated with our hospital treatment. And through the assisted reproductive techniques, we have our infertility success rate, treatment success rate, will get much more. And I ask, all of the patients, who have infertility problems, who have not been treated, who have children, who have been treated, who have been treated, who have been treated, and who have been treated, and who have been treated, and who have been treated, a lot of people. No matter what, the antiruses of the patient will continue to make the patient, who have been treated with their ulcer, with that, and so we can see the patient's patients, who have been treated with it. In which we have identified, with the single patient's patients, In which we have followed, Now, it's a very good treatment. relatively new technique, which has been tailored to do, in terms of the hospital and the day. पर होना टिक्नीक सारी लुद्याना दे विची अवेलिबल ने जिस्ते नाल लुद्याना विच भी हो और शहराच भी जरूर हुंदे होंगे, होएगी जरूरा जिस्ते नाल यूट्राइन सेप्टम्स कटे जा सकते हैं, बाय कॉर्ने टूटर्स दा ट्रीटमेंट किता जा सक आप दे वाख वाख एरिया दे विच वाख वाख डॉक्टर्स लिया है किने, सो पेशेंट्स नो इक अच्छा सेंटर लबना चाहिए था जिते सक्सेस रेट्स अच्छे होन, सारी सर्जरी जोन और इन फैक्ट अजकर एं टिक्नोलोजी करके बहुत सारे हजारा लखा लु क्योंकि तुसी उन्ना मरीजा नू रोज देख दे हो जड़े जिंदीगी दे मौत दी जंगता जरूर लड़ते हैं, जड़े बिलकुल ब्रोड कई वर डाड़ होन देता है, इस तो किस तरीके ना रिकवर कीता जाना है, क्योंकि तो आटा एक मैसीज पूरे पंजाब, कीमती जड़ा है, उस अंदेश दे सकता है. सारिया चीजा मैनेज कर सकते हैं, जिस तरह पहले आज तो अगर पिछे चल जीए, वी पचीर साल पिछे, पंदरा साल पिछल जीए, कैथलाब नहीं हो दियां से, पेशेंट्स आंदा सी और बहुत सारे पेशेंट्स नहीं बच पांदे सी, जनानों हार्ट अट अटाइक अज दी डेट तो सारियां कैथलाब जागी हैं साड़ेकोल जीए, और जी हो जा है मरजीद साड़ेकोल हार्ट अटाइक दा पेशेंट आए, और जेडे साड़े काडियोलोजिस्ट है, एंटरमेशनल काडियोलोजिस्ट है, वो खेडन, उन्हों दे लव तो प्लेविद आ अच्छा होना दे हाथ सेट हो गए है किसे भी जगाते कोई भी ब्लॉक के जोबे इमेज़ेट लिए हो थे स्टेंट पाके पेशेंट नो इमेज़ेट लिए रिकवर कला दिन दो रखला दिन चुटियो जन दी है, जो पेशेंट ना खाये, गोली ना खाये, तुझी करें इखा करें जाना है, बैठते पहुँच्छा है, की करें और कलो हाल की है, देखो कुछ चीजा एदाद यहां हो सकती है, जड़ यहां पेशेंट शुरुवाती दौर्च क्योंकि जदो इरक्टाइल डिसफंक्शन होना है गे, एक को दम तर सिवियर ते नहीं पहुँच जा टीन लाइफ दे विच अगर कुछ चीजान हो एड करते हूं, सब तो पहला ता कम से कम 40 मिनट दे ब्रिस्क वाप त यह अपनी लाइफ एड करो, ओदो बाद, सुबा जदो सी उठ देओ, जटो सी खाली पेट, जड़े मेती होंदी मेती दो तनादी आँ एंदी एंदी एं बानी ना ले सकते हुगं कोकी तरबूझ देवर्च न्यछ तृत्री पानी ना ले सकते हुग टी जदो सी ब्रेक्फस्ट करना है उस तायम ते अगर तुसी जनों टार्मेलन केंदेने तरबूज केंदेने ओध जूस बना करीं एग एंग ए ब्ते कितने क्योंदा बीम थार फोर्स तो लेके, हाफ टीस्पून, डिपेंड्स, फेर हो वेदर ते गर्मिया देविचे काट लेनी है, तुसी कोसे दो तनाल जे लेन देओ, तो बहुत चंगी होएगी, जड़ी दाल चीनी, ते मेथी है, तोड़ी टेस्टोस्ट्रों लेवल नो अंच मदद करेगी, ते ज प्रत्सट्रों स्ट्रिद की और प्रत्सट्रों खरता तेम. तो अधा एलिसिन एक्टिवेट हो जाएगा उदो बाइफे तुसी खालो फिर तुसी पानी आल खाना है चीव करना है that's entirely your बहुत शुक्रिया असादनल जो नवासे मैं माना दासो वाक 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 हिस्सें ते सेतनल सुमंदी तसी चर्चकन्दी कोशिश कीती मौश्य शुक्रिया थैंक यू सो मच तो अड़ा तानवाद है जड़ा वसी सबनू मौका देता है thank you thank you so much thank you